नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। बिहार के पूर्णिया से नए नए सांसद बने पप्पू यादव पर गिरफ्तारी की तलवार लटक गई है। जी हां, पप्पू यादव पर रंगदारी मांगने का आरोप लगा है। धमकी देकर रंगदारी मांगने का ये आरोप पप्पू यादव पर एक फर्नीचर व्यवसायी ने लगाया है और एक करोड़ रुपए मांगने तक का ये आरोप, जिसके चलते पप्पू यादव पर एफआईआर दर्ज हुई। लेकिन जब वो इन आरोपों में घिरे तो इस आरोपों को लेकर उनका जवाब सामने आया, जिसमें पप्पू यादव ने इन आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया है। यानी जो पप्पू यादव के ऊपर आरोप लगे हैं, उन्होंने अपने ऊपर लगे आरोपों से साफ तौर पर एक साजिश बताकर उन्हें खारिज किया और कहा कि विरोधियों की साजिश के चलते इस तरीके का ये पूरा मामला है। पप्पू यादव ने जो जवाब दिया है एफआईआर दर्ज होने के बाद, उसमें कहा कि देश प्रदेश की राजनीति में मेरे बढ़ते प्रभाव, आम लोगों के बढ़ते स्नेह से परेशान लोगों ने आज पूर्णिया में घृणित ये षड्यंत्र रचा है। एक अधिकारी और विरोधियों की इस साजिश को पूर्ण रूप से बेनकाब करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के अधीन इसकी निष्पक्ष जांच कराई जाए, जो दोषी हो उसे फांसी दे दी जाए। ये बड़ी बात पप्पू यादव ने कहते हुए अपने ऊपर लगे इन तमाम आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया है। उन्होंने कहा है कि जो केस मेरे ऊपर दर्ज हुआ है वो साजिश है, वो षड्यंत्र है, क्योंकि मेरा प्रभाव जो है निर्दलीय सांसद के तौर पर पप्पू यादव जीते हैं पूर्णिया से और उसके बाद मेरा प्रभाव वहां पर बढ़ रहा है, उससे कुछ लोग घबराए हुए हैं। ये बड़ी बात कहते हुए उन्होंने तमाम आरोपों को खारिज किया। लेकिन मैं आपको जानकारी दे दूं कि इस पूरे मामले को लेकर आ, पुलिस का भी बयान सामने आया है और उनकी तरफ से ये कहा गया है कि इस पूरे मामले की फिलहाल जांच चल रही है। हम फैक्ट चेक कर रहे हैं कि जो आरोप उन पर लगा है कि वो गलत है या सही है। अगर आरोप गलत है तो भी कार्रवाई होगी जिन्होंने शिकायत दर्ज कराई है, और अगर आरोप सही है तो जाहिर तौर पर पप्पू यादव की इस पूरे मामले में मुश्किलें काफी ज्यादा बढ़ सकती है। न सिर्फ पप्पू यादव बल्कि फर्नीचर व्यवसायी की शिकायत के बाद पप्पू यादव के करीबी अमित यादव के खिलाफ भी मुफस्सिल पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज किया गया है और पुलिस इस मामले की तफ्तीश कर रही है। क्या कुछ पुलिस के जरिए इस पूरे मामले को लेकर कहा गया है, सुनिए।
कल एक फर्नीचर व्यवसायी के द्वारा माननीय सांसद पप्पू यादव जी और उनके सहयोगी के ऊपर रंगदारी मांगने का आरोप लगाते हुए एफआईआर दर्ज कराया गया है। और अभी पुलिस एफआईआर दर्ज कर उसमें अनुसंधान कर रही है और अनुसंधान के उपरांत जो भी फैक्ट सामने आएगा उसके आधार पे हम लोग आगे की कार्रवाई करेंगे।
तो क्या लग रहा है सर क्या बात?
नहीं, लग रहा है नहीं, जो अभी अनुसंधान में कुछ फैक्ट जो आना है वो फैक्ट के आधार पे तय होगा कि वो जो आरोप लगाया गया है वो सही है या नहीं, और अगर सही है तो उसके अकॉर्डिंग कार्रवाई होगी, नहीं है तो उसके अकॉर्डिंग की है।
आरोप सर किस तरह का लगाया गया?
आरोप रंगदारी मांगने का आरोप है कि 2021 में कई बार बोला गया था, उसके बाद 2023 में भी उस संबंध में गाली गलौज किया गया था, फिर इलेक्शन के पहले भी मांगा गया था और उसके बाद काउंटिंग के काउंटिंग खत्म होने के उपरांत भी उनके सहयोगी के द्वारा एक फ़ोन किया गया था। तो अभी तक आरोप यही है और उस संबंध में हम लोग जांच कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंगली हम लोग कार्रवाई करें।
सुरक्षा की भी गुहार लगाई है।
हाँ, सुरक्षा की भी गुहार लगाई है तो उसके अकॉर्डिंगली हम लोग जो नियम जो नियम संगत सुरक्षा व्यवस्था है वो उसके अकॉर्डिंगली हम लोग प्रोवाइड किए हैं।
सर ये बताया जा रहा है कि जो सहयोगी है वो बीएसएनएल में एसडीओ है।
हाँ, आरोप जो एफआईआर के कंटेंट है उसके हिसाब से उसके द्वारा जो कंप्लेनेंट है उनके द्वारा बताया गया है कि जो अमित यादव नाम का जो व्यक्ति है वो बीएसएनएल में किसी पोस्ट पे कार्यरत है।
एक तरफ छह दिन ही बीते हैं पप्पू यादव को सांसद बने हुए। काफी ऐसी वीडियोस हैं सोशल मीडिया पर पप्पू यादव की जो सामने आ रही है, जब वो अपने पार्टी के अपने जो करीबी उनके कार्यकर्ता हैं उनसे मुलाकात कर रहे हैं। प्रियंका गांधी वाड्रा से भी उन्होंने मुलाकात की है, Delhi पहुंचे थे और इन सब के बीच ये खबर मिलना कि आपके ऊपर एफआईआर दर्ज हो गई है, रंगदारी मांगने तक का ये आरोप है, एक करोड़ रुपए रंगदारी मांगी गई है। इसके बाद पप्पू यादव ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है इस पूरे मामले की निष्पक्ष जांच जो है सुप्रीम कोर्ट के अधीन होनी चाहिए, जो दोषी है उसे फांसी की सजा दे दी जाए, ये बड़ी बात उनके जरिए कही गई है। लेकिन न सिर्फ उन पर यह एफआईआर दर्ज हुई है, बल्कि इसके अलावा पप्पू यादव चूंकि सांसद बने हैं, वो भी निर्दलीय सांसद, तो ऐसे में Congress पार्टी के साथ उनकी नजदीकी है, लेकिन तेजस्वी यादव से जो उनके मतभेद हैं वो खुलकर सामने आ रहे हैं और पप्पू यादव का बड़ा बयान जो है इन चुनाव नतीजों को लेकर सामने आए हैं, जिसमें उन्होंने तेजस्वी यादव पर बड़ा हमला बोलते हुए ये कहा कि तेजस्वी यादव के कारण ही Rahul Gandhi प्रधानमंत्री नहीं बन पाए। ये बड़ी बात उन्होंने कही और कहा कि बिहार में 25 सीटें जीते युवराज के अहंकार ने सब कुछ नाश कर दिया। यानी बड़ा हमला आरजेडी के नेता तेजस्वी यादव पर बोला है कि 25 सीटें हम जीतने वाले थे, लेकिन किस तरीके से अहंकार इतना ज्यादा तेजस्वी यादव का कि हम इस तरीके से तबाह हो गए और साफ तौर पर कहा कि Rahul Gandhi प्रधानमंत्री नहीं बन पाए चूंकि हमने गलती की है। उन्होंने कहा कि अगर हमने ये गलती ना की होती तो आज इंडी की सरकार होती, बिहार में राहुल और प्रियंका गांधी की ज्यादा रैलियां कराते तो 25 सीटों पर आराम से जीतते, लेकिन एक पप्पू यादव को हराने के लिए आपने कितनी सीटों का नाश कर दिया, ये बड़ी बात पप्पू यादव के जरिए कही गई। और ये पप्पू यादव जाहिर तौर पर वही हैं जो हिंदी बेल्ट के राज्यों में निर्दलीय जीते इकलौते सांसद हैं। तो ऐसे में पप्पू यादव के तेवर इस वक्त कहीं ना कहीं काफी बदले बदले से नजर आ रहे हैं। प्रियंका गांधी वाड्रा से उन्होंने मुलाकात की है, लेकिन एनडीए में शामिल होने का ऑफर भी मिला है, लेकिन वो Congress से उम्मीद लगाए बैठे हैं, इस तरह की जानकारी भी है। यही वजह है कि प्रियंका गांधी वाड्रा से मुलाकात की है। लेकिन सवाल तो ये है कि अगर तेजस्वी यादव उस इंडिया अलायंस में हैं तो किस तरीके से ये जो है Congress पार्टी में जाएंगे, ये भी बड़ा सवाल है। तो कुल मिलाकर Congress पार्टी में ही पप्पू यादव थे और Congress पार्टी से इस्तीफा भी नहीं दिया है। तौर पर पप्पू यादव जो है Congress पार्टी का हिस्सा थे, लेकिन किस तरीके से जो है जब टिकट नहीं मिला तो इस तरीके से निर्दलीय चुनाव लड़ने का फैसला किया और जीते भी। लेकिन इसके बाद जो लगातार पप्पू यादव बयान दे रहे हैं, जिस तरीके से तेजस्वी यादव को लेकर उनकी पुरानी नाराजगी अभी भी कायम है। हालांकि उनका ये कहना है, जो दैनिक भास्कर को इंटरव्यू उन्होंने दिया है, कि लालू प्रसाद यादव के साथ उनका जो रिश्ता था वो रिश्ता रहेगा, लेकिन जो तेजस्वी यादव हैं उसको लेकर कहीं ना कहीं बड़ा हमला पप्पू यादव ने बोला है और कहा है कि उनका अहंकार ही इंडी अलायंस को ले डूबा है। अगर इंडी अलायंस की सरकार नहीं बन पाई है तो उसकी एक बड़ी वजह जो है वो सिर्फ और सिर्फ आरजेडी के नेता जो है तेजस्वी यादव ही है और इसी वजह से युवा युवराज कहते हुए तेजस्वी यादव पर हमला पप्पू यादव बोल रहे हैं और कह रहे हैं कि युवराज के अहंकार ने सब कुछ नाश कर दिया। अगर युवराज का अहंकार ना होता, 25 सीटें जो है गठबंधन की, इंडी अलायंस की वहां पर बिहार में आती और हम सरकार बनाने में कामयाब होते और Rahul Gandhi प्रधानमंत्री बनते। ये बड़ी बात पप्पू यादव कह रहे हैं। लेकिन पप्पू यादव की मुश्किलें अब कितनी ज्यादा बढ़ेंगी या इस मामले में कोई राहत मिलेगी, ये कहीं ना कहीं आने वाले वक्त में देखना होगा। लेकिन फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले की तफ्तीश कर रही है कि एक तरफ एफआईआर एक करोड़ रुपए रंगदारी मांगने मांगने के मामले में उन पर हो चुकी है, जिस पर पुलिस जांच कर रही है, और दूसरी तरफ क्या कुछ राजनीतिक सफर किस तरीके से पप्पू यादव का आगे बढ़ेगा, इस पर भी अब निगाहें टिकी हुई हैं। फिलहाल आपकी इस पूरी खबर को लेकर क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।